यूपी में इन दिनों लावड स्पीकर को ले कर सकती जारी है सुप्रिम कोट और उत्तप्रदेश तरकार के आदेश आने के बाद गुरुबार को दोपहर थाना सहदत गंज शेत्र के कई एलाकों में एसीपी बाजार खाला के नितरत में भारी पुलिस फोर्स मंदिरों वा मस्जिदों में पहुँचा और अत्रेक्त लावड स्पीकर को उतरवाया साथ ही मस्जिद के एमाम वा मंदिर के पुजारी को बताया गया कि लावड स्पीकर लगाने के क्या मानक हैं पुलिस फोर्स ज के साथ साथ नियमों के मताविक लाउड स्पीकर चलाने की अपील की गई लखनो से राहूल गुपता की रिपोर्ट सबसे पहले तो यह अवगत कराना है कि माननी हाई कोट और शाषन के निधेश हैं कि जो भी निधाय डिसिबल है उसी के आसपास हम लोग अपने धुन विस्तारा कैंतरों के आवाज को रखें इसी क्रम में सबसे पहले हमने जो एहां के धर्म गुरू है हमारे सर्किल के जारी करें और उनने अपील भी जारी किया जो भी हमारे यहां पे बड़े-बड़े धर्म गुरू है विमिन धर्मों संबंधित हैं सबने अपील जारी करें उसका बड़ा अच्छा मैसेज रहा है कि हमें खुदी लोग सपोर्ट कर रहे हैं कहीं कोई विरोध नहीं है सब विरोध नहीं है इस में रोड गया बताया भी गया है कि कितना निर्धाइद देशिबल का आप साउंड रखेंगे और समान निर्दे से हैं कि जो भी आप लगा भी रहा है अगर एक दो तो उसको उसका साउंड इतना स्लो रखिए कि आपके परिसर में जो धार्मिक परिसर जिसको आप सुनाना चाह रहा है वो लोग सुन ले बज लोग स्कुदी हटा रहे हैं और खटा के बता भी रहे हमने हटा लिए उतार लिए यहां पर आए तो दो लॉड़ी स्विकर पहले से और जो उतार के रखा था मौला साहब ने ठीक है बाकी दो था उतार लिए और लॉड़ी स्विकर की आवाज 99% केसे में कम हो गई है और पर नहीं हुए है उनसे अरोथ करें कि उलोग कम कर लें अग्यात्मि चे यह पहले से हो चरीकिषय का आधार्य को नहीं कारवाई कैसा लग रहा है कि सयोग किस तरीके का रहा है या कोई विरोद आ बहुत ही पाज्टिव सायोग है और बहुत शकरात्मक सोचे सबकीस में खासकर जो हमारे धर्म गुरू है विविन धर्मोश संबंदित उन्हों ने इसको बहुत पाज्टिव लिया इस मेसेज को सबने एक अपील करी है इस अपील का प्रभावी दिखाए